Hello friend, welcome to my channel. गले का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बकरम लेना है। बकरम की लंबाई आठ इंच है और इसकी चौड़ाई दस इंच है। बीच में से हम बकरम को फोल्ड करेंगे और यहाँ से तीन इंच दो पॉइंट की चौड़ाई नापकर टिक लगाएँगे। गले की लंबाई हमने सात इंच ली है। ये देखिए, सात इंच की लंबाई पे ऐसे टिक लगाएँगे। स्केल की सहायता से इन दोनों टिक को हमें ऐसे लाइन अप कर लेना है। अब हम यहाँ कोने की साइड से हल्का सा गोल शेप देते हुए ऐसे लाइन अप करेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में एक एक इंच की ऐसे चौड़ाई नापनी है और टिक लगा लेना है। टिक लगाकर हम इस टिक को ऐसे लाइन अप कर लेंगे। लाइन अप करने के बाद अब हमें इसकी कटिंग करनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने गले की कटिंग कर ली है। स्त्री की सहायता से गले की डिज़ाइन को हमने कपड़े पे ऐसे चिपका लिया है। अब हम किनारे की साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। यहाँ से हमें धागे को कट कर लेना है। अब हम इस डिज़ाइन को सूट के कपड़े में ज्वाइंट करेंगे। तो ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े में हमें गले की डिज़ाइन को यहाँ पर लगाना है और इसके बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। यहाँ पर हम सिलाई को स्टॉप कर देंगे और जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हमें यहाँ से सिलाई चलानी है। अब हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद सिलाई के हल्के से बगल में हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद अब हमें डिज़ाइन को प्रॉपर शेप में फोल्ड करने के लिए यहाँ किनारे की साइड में हल्का हल्का कपड़े को कट कर लेना है। ध्यान रहे आपकी सिलाई कटना हो। अब हम इसे फोल्ड करके ऐसे सीधा करेंगे। डिज़ाइन को अच्छे से फोल्ड करने के बाद इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हमें इस्त्री कर लेना है, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठेगा। आगे की साइड से भी डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आई है। अब हम एक छोटा सा बकरम लेंगे, जिसकी लंबाई हमने सात इंच ली है और इसकी चौड़ाई साढ़े सात इंच है।
बीच में से हम बकरम को ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ कोने की साइड से हल्का सा गोल शेप लेते हुए ऐसे लाइन अप करेंगे। जिस शेप में फ्रेंड हम लाइन अप कर रहे हैं, बिल्कुल उसी शेप में आपको भी लाइन अप करना है। अब हम यहाँ से एक इंच आठ पॉइंट की लंबाई नापेंगे। ये देखिए, एक इंच आठ पॉइंट की लंबाई नापकर ऐसे टिक लगा लेंगे और यहाँ से हल्का सा गोल शेप देते हुए ऐसे लाइन अप कर लेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद इस डिज़ाइन को हमें इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका देना है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने डिज़ाइन को कपड़े पे चिपका लिया है। अब हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है, जिसकी चौड़ाई हमने साढ़े पाँच इंच ली है। डिज़ाइन को तैयार करने के लिए हमें एक कागज़ लेना है। कागज़ की लंबाई और चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। लंबाई हमने साढ़े पाँच इंच ली है और चौड़ाई साढ़े चार इंच है। कागज़ के ऊपर हमें कपड़े को ऐसे लगाना है और कपड़े में हमें चूनट बना लेना है। जितना लंबा हमारा कागज़ है, उतना ही हमें चूनट बनाना है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और चूनट को फ्रेंड ऐसे हम तिरछी में फोल्ड करेंगे और किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद दूसरे साइड से हम चूनट को ऐसे फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, इस लाइन को हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और चूनट की डिज़ाइन को हम ये वाले डिज़ाइन में ऐसे ज्वाइंट करेंगे। इसे अच्छे से परफेक्ट शेप में बैठाते हुए हमें ऐसे डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चला लेनी है। दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और किनारे के साइड से एक्स्ट्रा डिज़ाइन को भी, एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट करने के बाद अब हम एक बकरम लेंगे जिसकी लंबाई हमने एक इंच दो पॉइंट ली है और चौड़ाई इसकी ढाई इंच है। हाफ गोल शेप में बकरम की कटिंग करके ऐसे कपड़े पे चिपका लेना है और जिस शेप में हमने बकरम की कटिंग की है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को भी अब हम इस डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा कर लेंगे। सेम साइज का हमें ऐसी दस बारह डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए ऐसी हमने ढेर सारी डिज़ाइन बना ली है। सारे डिज़ाइन को यहाँ किनारे की साइड में ऐसे लगाना है। एक के बाद एक सारे डिज़ाइन को ऐसे लगाते जाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारे डिज़ाइन को ऐसे ज्वाइंट करते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद इस डिज़ाइन को हमें गले के डिज़ाइन में यहाँ पर लगाना है और इसके ऊपर सिलाई चलानी है। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में सिलाई चलाएंगे। सिलाई चलाने के बाद बिल्कुल इसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हम सिल्वर कलर का ऐसा पतला सा लेस लगा लेंगे। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें ऐसे लेस लगा लेना है। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। अब जो हमारा यहाँ अंदर की साइड का ये वाला लाइन है, ये देखिए ये वाला, इसके ऊपर लेस लगा लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें रोज़ाना एक नई डिज़ाइन देखने के लिए। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा लेस को कट कर लेंगे। डिज़ाइन को इस तरीके से तैयार करने के बाद अब हमें डिज़ाइन में मार्केट वाले बटन को लगाना है। तो मार्केट वाले बटन को घर पे बनाने के लिए हमने शर्ट का बटन लिया है। इसे हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे और धागे की मदद से हम कपड़े को अच्छे से लॉक कर देंगे। अब हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। सेम साइज का हमें ऐसी आठ नौ बटन बना लेनी है और सुई धागा की मदद से डिज़ाइन में लगा लेना है। तो ये देखिए डिज़ाइन में हमने बटन और मोती को लगाया है। तो इसी के साथ फ्रेंड हमारा ये डिज़ाइन बन के कंप्लीट हो चला है। आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। Thanks for watching my video.